हेलो फ्रेंड्स, हमें कई वीडियोस पे एक क्वेश्चन मिला है जिसमें बार बार हमें पूछा गया है कि क्या हमारा पीरियड दो दिन आता है तो नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, इसके क्या कारण हो सकते हैं और इसका क्या इलाज है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी बारे में बताने जा रही हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि पीरियड की नॉर्मलिटी और एबनॉर्मलिटी जानने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि नॉर्मल पीरियड किसे कहते हैं, what is the definition of normal period. तो उसका जो डेफिनेशन में आता है कि सबसे पहले आता है कि इसका ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, यानी कि तीन से पाँच दिन का पीरियड नॉर्मल माना जाता है। जनरली यदि सात दिन तक भी ब्लीडिंग होती है तो भी नॉर्मल में ही काउंट होती है। दूसरा, यदि आपके दिन में एक दो पैड ख़राब हो रहे हैं या तीन पैड तक, वो भी नॉर्मल में ही है। लेकिन यदि आपको दो घंटे के अंदर ज़्यादा पैड ख़राब होते हैं, यानी चार चार पैड ख़राब हो रहे हैं, तो उसको एबनॉर्मल माना जाता है। अब तीसरी बात आती है कि पीरियड आपका कितने दिन तक आता है, यानी कि एक दिन से लेकर सात दिन तक पीरियड आता है तो वो नॉर्मल है। एक दिन से कम ब्लीडिंग होती है तो उसको कम स्कैंटी पीरियड बोला जाता है और सात दिन से ज़्यादा पीरियड आते हैं तो उसे हैवी ब्लीडिंग बोला जाता है। अब यदि आपका पीरियड दो दिन आ रहा है और आपके तीन से चार पैड एक दिन में ख़राब हो रहे हैं तो it is very much absolutely normal. इसमें कहीं कोई बीमारी नहीं है, कहीं कोई तकलीफ़ नहीं है। यदि आपका पीरियड तीस दिन के अंदर या अट्ठाईस दिन के अंदर या पैंतीस दिन के अंदर हर बार दो दिन के लिए आ रहा है और दो दिन में आपको अच्छे से ब्लीडिंग हो रही है तो ये बिल्कुल नॉर्मल काउंट होगा, इसको किसी प्रकार की बीमारी के साथ नहीं जोड़ा जाएगा। तो इसलिए अपने दिमाग से टेंशन निकाल दीजिए कि यदि दो दिन पीरियड आ रहा है तो वो कम आ रहा है और वो कोई बीमारी है, क्योंकि जनरली जो पीरियड आता है वो तीन से पाँच दिन तक आता है। This is the average, but definition के अकॉर्डिंग एक दिन से लेकर सात दिन तक पीरियड आता है, यानी किसी को एक दिन भी आ सकता है और किसी को सात दिन भी आ सकता है। तो उसके बीच में किसी सबको पीरियड आते हैं, यानी कि किसी का चार दिन, किसी का पाँच दिन, किसी का छः दिन और किसी का सात दिन। तो ये सभी नॉर्मल माने जाते हैं, क्योंकि इतने करोड़ों अरबों की पॉपुलेशन है तो सबके पीरियड तो एक जैसे नहीं आएंगे, सबके पीरियड एक जैसे ही अट्ठाईस दिन में नहीं आएंगे, सबके पीरियड में ही ब्लीडिंग बराबर नहीं होगी, सब में कुछ ना कुछ वेरिएशन होता है और इन्हीं वेरिएशंस को लेकर एवरेज निकाला जाता है और उसे एवरेज के हिसाब से गाइडलाइंस बनाई जाती है या डेफिनेशंस बनाई जाती हैं। तो यानी कि आपका पीरियड यदि दो दिन आता है और एक रेगुलर इंटरवल पर आ रहा है, रेगुलर का मीनिंग यानी कि अट्ठाईस दिन, तीस दिन, बत्तीस दिन, पैंतीस दिन, कुछ भी हो सकता है, यानी कि इक्कीस दिन से लेकर पैंतीस दिन तक के बीच में आपका पीरियड आता है तो ये नॉर्मल है। और एक दिन से लेकर सात दिन तक पीरियड आ रहा है वो भी नॉर्मल है। और एक फिक्स इंटरवल पर आता है वो भी नॉर्मल ही काउंट होता है, यानी कि कई बार किसी किसी लेडी को पैंतालीस दिन में पीरियड आ रहा है और तीन से पाँच दिन के लिए ब्लीडिंग हो रही है, तो जनरली इसको नॉर्मल ही माना जाएगा, क्योंकि उसका हर बार ही पैंतालीस दिन में आ रहा है तो ये कोई एबनॉर्मलिटी नहीं काउंट होगी। अब यदि फिर भी आपको लगता है कि नहीं, पहले मेरे पीरियड पाँच छः दिन आते थे, अब दो दिन आ रहे हैं, या पहले पीरियड ज़्यादा दिन के लिए आते थे, ज़्यादा ज़्यादा आता था, अब कम आ रहा है, तो हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो, यानी कि आपकी फ्रिक्वेंसी में या ड्यूरेशन में कुछ चेंज हुआ है। तो तो अगर ऐसी आपको स्थिति लगती है कि आपका अभी कुछ चेंज हुआ है तो आप अपने डॉक्टर के पास जाइए, गायनिक को दिखाइए, डॉक्टर आपका सोनोग्राफी ज़रूर करेगा। जैसे ही सोनोग्राफी होती है तो ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि अंदर कोई बीमारी है या नहीं है। Without sonography nobody can say कि what is going inside. Sonography से हमें अच्छे से पता चल जाता है कि आपका यूट्रस, ओवरीज और ट्यूब्स के अंदर कहीं कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, क्योंकि जनरली पीरियड्स में एबनॉर्मलिटी के जो कॉमन कारण होते हैं कि जैसे यूट्रस का प्रॉब्लम हो सकता है, ट्यूब्स का प्रॉब्लम हो सकता है या ओवरीज का प्रॉब्लम हो सकता है। तो अगर आप यूट्रस में प्रॉब्लम्स की बात करते हैं तो यूट्रस के अंदर फाइब्रॉइड हो सकता है, कोई पॉलिप हो सकता है या कोई एडिजन्स हो सकते हैं या फंक्शनल प्रॉब्लम्स हो सकता है। इसके अलावा ट्यूब्स में हाइड्रोसाल्पिंग्स हो सकता है, गांठ हो सकती है, ओवरी के अंदर सिस्ट हो सकती है या एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। तो ऐसे कई प्रकार की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और अगर कोई एबनॉर्मलिटी फिजिकली नहीं हो, यानी कि कोई सॉलिड लीजन ना हो के आपको हार्मोनल प्रॉब्लम्स भी हो सकती है, जिसमें कि थायराइड हो सकता है, प्रोलैक्टिन का लेवल गड़बड़ हो सकता है या एफ एस एच, एल एच या और कोई जो फीमेल ईस्ट्रोजन हार्मोन्स हैं उनका प्रॉब्लम हो सकता है। जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको पूरी तरीके से इवेल्युएट कर लेते हैं, यानी कि आपका हार्मोन टेस्ट भी कराते हैं और आपकी सोनोग्राफी भी कराते हैं। तो जनरल जो रिकमेंडेशन दी जाती है, एक सी बी सी कराया जाता है, एक टी एस एच कराया जाता है, प्रोलैक्टिन कराया जाता है और एक ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी की जाती है। अगर ये चारों पांचों चीज़ें नॉर्मल आती हैं तो जनरली अपने को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आपके पीरियड्स बिल्कुल एब्सोल्युटली नॉर्मल हैं और आपको उसके लिए कोई एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। और हमेशा मैं सभी को एक ही बात कहती हूँ कि साल में एक बार अपनी जांच ज़रूर करवा लीजिए। बिना जांचें करवाएं अपने आप को नॉर्मल मानना बेवकूफ़ी ही हो सकती है, क्योंकि जब तक आप जांच नहीं कराएंगे जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपके शरीर के अंदर क्या चल रहा है। हम होली दिवाली ज़रूर मनाते हैं, उसमें बहुत सारे पैसे खर्च करते हैं, बट अपनी सेहत का नहीं ध्यान रखते हैं। और जब भी नया साल आता है या एक साल पूरा हो जाता है तब भी हम हमारी जांचें या अपनी हेल्थ चेकअप नहीं करवाते हैं। तो यदि आप रूटीनली अपनी हेल्थ चेकअप करवाते हैं, जिसमें कि रूटीनली सारे इन्वेस्टिगेशंस हो जाते हैं और पेट की एक सोनोग्राफी हो जाती है, तो ऑटोमेटिकली हमें पता रहता है कि हमारे अंदर या हमारे बॉडी के अंदर सब कुछ सिस्टम ठीक चल रहा है। तो नया साल मनाने का तरीका भी आप डिसाइड कर सकते हैं कि हमें हमारी हेल्थ चेकअप करवाना है, तो उससे आप भूलेंगे भी नहीं, आप हेल्थ वाइज फिट भी रहेंगे, क्योंकि जब तक आप फिट नहीं रहेंगे, आपकी हेल्थ अच्छी नहीं रहेगी, आप कोई भी त्यौहार, कोई भी फेस्टिवल आप नहीं मना पाएंगे। और आपकी लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए हेल्दी लाइफ बहुत ज़रूरी है, यानी कि हेल्दी बॉडी होगी तभी आप कोई भी चीज़ सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो अपनी चिंता करिए, लेकिन एक्सेस में नहीं करिए, जितनी चाहिए उतनी करिए, क्योंकि कई बार चिंता के कारण एक बीमारी बन जाती है कि बहुत से लोग इतने एंशियस होते हैं कि वो एक बीमारी बन जाती है, उसके लिए फिर हमें ट्रीटमेंट देना पड़ता है। तो उस लेवल तक चिंता नहीं करिए। जब भी आपको कुछ एबनॉर्मलिटी लगती है डॉक्टर से संपर्क करिए, डॉक्टर आपके टेस्ट करवाते हैं और यदि आपके टेस्ट नॉर्मल आते हैं तो आप क्लीन चिट हैं, तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए। और जब आपको लगता है कि वापस से कोई प्रॉब्लम लग रही है तो डेफिनेटली आप अगेन डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं।
इससे रिलेटेड और कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करके हमें इंस्टा पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।